अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज हम nihari बनाएंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी nihari बनाएंगे कि आप इसको एक बार बनाएंगे तो बार बार फिर इसको ट्राई करेंगे। और इतना अच्छा इसका कलर आएगा, इतनी अच्छी इसकी खुशबू थी कि तो आपके मुंह से पानी आना स्टार्ट हो जाएगा इस, इसके पकने से पहले ही। और हम इसको ढाई घंटे तक दम देकर बनाएंगे। और मेरे गोश्त मौजूद था उस टाइम पर, मैंने उससे इसको बनाया है। आप इस रेसिपी को किसी भी तरह के गोश्त में बना सकते हैं, चाहे तो पोंग का गोश्त ले लें या फिर नल्ली nihari भी आप इसी रेसिपी से बना सकते हैं। दम कर कर हम इसको बनाएंगे ढाई घंटे तक। आप रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो फिर चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
तो, तो यहाँ पर मैंने टू टीस्पून धनिया लिया है साबुत, एक टीस्पून ज़ीरा है, एक टीस्पून सौंफ है, दो बड़ी इलायची हैं इसमें, एक टुकड़ा जायफल का है और एक टीस्पून काली मिर्च है, पांच इसमें cloves हैं, एक टुकड़ा दालचीनी का है, एक टुकड़ा इसमें जावित्री का है, एक फूल है इसमें बादियान का और तीन यहाँ पर हरी हरी इलायची हैं और तीन इसमें तेज पत्ते हैं। और ये वन एंड हाफ टी स्पून नमक है, वन टीस्पून pili mirch है, टू टीस्पून kashmiri mirch है, सौंठ का पाउडर है, वन फोर टी स्पून इसमें टाटरी है और वन टीस्पून इसमें लाल मिर्च है। टाटरी आप अगर खट्टी nihari पसंद करते हैं तो डालिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिएगा। और ये मैंने garlic लिया है और अदरक है, इन दोनों का मैं पेस्ट बना लूँगी। और ये मैंने दो बड़े साइज़ की प्याज ली हैं, बड़े साइज़ की प्याज लीजिएगा, अगर स्मॉल है तो फिर चार कर लीजिएगा, मीडियम है तो तीन कर लीजिएगा। इनको वही गोल्डन कलर आने तक इनको हम फ्राई करेंगे और फिर इनको निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैं इन मसालों को, जो हमने खड़े मसाले लिए हैं, इनको मैं ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। तीस से चालीस सेकंड के लिए ही ड्राई रोस्ट करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे। बस हल्की सी खुशबू इनमें से आने स्टार्ट हो जाए। अगर ज़्यादा आपने कर लिया तो फिर आपकी nihari का कलर डार्क हो जाएगा। तो बस ये हो गए हैं। अब हम इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे, इसी में नहीं रहने देंगे, नहीं तो फिर कलर आता जाएगा। और ये मैंने फोर टेबल स्पून इसमें आटा लिया है, ये वन फोर्थ कप के करीब है और फोर टेबल स्पून है। अब मैं इसको भी बीस से तीस सेकंड के लिए ही ड्राई रोस्ट करूँगी, इससे ज़्यादा नहीं करूँगी। इस पर भी कलर आने से पहले ही हम इसको उतार लेंगे, कलर इस पर नहीं लाएंगे। तो बस ये हो गया है। अब इसको भी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब जो हमने खड़े मसाले लिए हैं और पाउडर मसाले लिए हैं, उनको एक जार में डालकर मैं ग्राइंड कर लूँगी।
आप टाटरी का यूज़ तभी कीजिएगा अगर आपको खट्टी nihari पसंद है। अगर आपको खट्टी nihari नहीं खानी तो फिर टाटरी आप इसमें मत डालिएगा। तो अब इन सब चीज़ों को मैं ग्राइंड कर लूँगी और ये जो मैंने ऑयल लिया है अब इसमें मैं 1 kg गोश्त डाल रही हूँ और साथ में ही मैंने इसमें ginger garlic का पेस्ट डाल दिया है और oil में इसमें 4 कप्स डाल रही हूँ। oil मैंने ज़्यादा डाला था क्योंकि मुझे लगा था कि जो nihari है वो आधा oil तो आटा डालने के बाद इसी में लग जाएगा, लेकिन हमने इसको दम पर पकाया है तो सारा oil इसमें से निकल गया था, ज़रा भी इसके अंदर ख़त्म नहीं हुआ था। आप भी इतना डालिएगा जितना कि आप रोज़ अपनी रेसिपी में डालते हैं, क्योंकि जब हम इसको दम पर पकाएंगे तो सारा oil बाहर निकल आएगा। तो बस अब इसको 5 से 6 मिनट के लिए लहसुन अदरक डालकर हम भून लेंगे, जब तक कि लहसुन अदरक की स्मेल ना निकल जाए। अब उसके बाद में मैंने इसमें सारे मसाले डाल दिए हैं, जो हमने nihari मसाला बनाया है वो मैंने इसमें डाल दिया है, सारा ही हम इसमें डाल देंगे। अब इस मसाले के साथ भी 5 से 6 मिनट के लिए हम इसको भून लेंगे इन मसालों को। अगर आप कम गोश्त की nihari बना रहे हैं तो फिर 1 मिनट के लिए भूनिएगा, क्योंकि वो पानी नहीं छोड़ेगा, ज़्यादा इसने पानी छोड़ दिया है। तो 5 से 6 मिनट के लिए मैं इनको बिना पानी डाले भून रही हूँ। आप बिना पानी डाले सिर्फ 1 मिनट के लिए ही भूनिएगा अपने मसालों को, अगर आप कम गोश्त की बना रहे हैं, जैसे हाफ़ के जी हो अगर। तो बस पाँच से छः सेकेंड, पाँच से छः मिनट के लिए मैं इसको भून लूँगी इन मसालों को। बिना पानी डाले ही मैंने इसको भूना है, पानी गोश्त ने ही अपना रिलीज़ कर दिया था। तो एक दो बार इसमें बीच बीच में स्पैचुला भी चलाते रहेंगे। अब यहाँ पर मुझे इसका कलर और ज़्यादा लाल चाहिए था तो 1 टीस्पून मैंने और इसमें kashmiri mirch डाल दी है। 2 टीस्पून पहले डाल चुके हैं, 1 टीस्पून और मैंने डाली है। तो 3 टीस्पून मैंने इसमें kashmiri mirch डाल दी है और देखिए डालते कितना अच्छा कलर हो गया है। अब हमारे मसाले जो हैं भुन चुके हैं। अब मैं इसमें जो हमारी प्याज है उसको क्रश करके इसमें डाल रही हूँ और बस मिक्स करूँगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो ये मैंने मिक्स किया और मिक्स करने के बाद मैं इसमें 3 कप्स पानी के डाल दूँगी। ये 3 कप्स पानी मैं इसमें डाल रही हूँ और ये पानी डालने के बाद मैं बॉईल आने का वेट करूँगी। और आप बर्तन बड़ा लीजिएगा और मोटे तले का लीजिएगा। अगर आपके नॉन स्टिक पैन का जो बेस है वो मोटा नहीं है तो फिर आप आपके जो नॉर्मल बर्तन होते हैं घर के वो वाले यूज़ कीजिएगा, नहीं तो फिर ये नीचे से लग जाएगी। अब जो हमारा आटा है उसकी मैं स्लरी बना रही हूँ।
इसको अच्छे से घोल लेना है ताकि इसमें कोई भी लम्स बाकी ना रहें। अब देखिए यहाँ पर इसमें एक बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। तो अब मैं, मैंने जो स्लरी बनाई है वो मैं इसमें छान कर डाल डाल दूँगी। छान कर इसको डालिएगा ताकि जो इसमें लम्स हों वो इसके निकल जाएं। और साथ साथ मैं इसमें स्पैचुला भी चला रही हूँ। अभी आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा कि मैं इसमें कितना और किस तरह से स्पैचुला चला रही हूँ। अब देखिए जो इसमें बाकी बचा हुआ आटा है उसको भी इस तरह से मैं इसमें निकाल लूँगी। और अब मैं इसमें लगातार स्पैचुला चलाती रहूँगी जब तक कि इसमें अच्छा सा बॉईल ना आ जाए। अगर आप इसमें इस तरह से स्पैचुला नहीं चलाएंगे तो एक तो आटा भी नीचे से लग जाएगा और उसमें लम्स भी बन जाएंगे। तो लगातार इसमें स्पैचुला चलाते रहें और अच्छे से बॉईल आने का इसमें वेट करें। आप रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपने एक बार इसको बनाया तो बार बार फिर इसी रेसिपी से आप nihari बनाएंगे। तो अब यहाँ पर देखिए बहुत अच्छा इसमें बॉईल आ गया है, लेकिन अभी भी आपको मेरे स्पैचुला चलाने से पता लग रहा होगा इसमें आटा नीचे बैठ रहा है। तो लगातार जब तक कि आटा अच्छे से ना घुल जाए तब तक इसमें स्पैचुला हम चलाते रहेंगे। अब अच्छा सा बॉईल आने के बाद भी मैंने दो मिनट तक इसमें स्पैचुला चलाया है। और अगर आपका थिक बेस नहीं होगा तो फिर ये लग ही जाएगी, इसलिए थिक बेस का पोट आप यूज़ करें। तो देखिए अब यहाँ पर बॉईल अच्छा सा आ गया है और इसका नीचे लगना भी बंद हो गया है। अब मैं फ्लेम को लो कर दूंगी और इसको ढक कर रख दूंगी मैं ढाई घंटे के लिए। तो इस तरह से इसमें मैं क्लोव लगा रही हूँ एक, ताकि इसकी स्टीम बाहर ना आए। बस इतना ही इसका जतन कीजिएगा, इससे ज़्यादा इसमें आटा वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ी बहुत स्टीम बाहर भी निकलेगी तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब मैं इसको ढाई घंटे के लिए रख दूँगी लो फ्लेम पर। अब यहाँ पर देखिए सारा सारा जो ऑयल है वो सेपरेट हो चुका है और ज़रा भी इसके अंदर नहीं खपा है और कितना अच्छा ये तार बना है। ढाई घंटे पकने के बाद दम पर हमारी nihari रेडी हो चुकी है। और अगर आपको इससे ज़्यादा थिक nihari चाहिए तो फिर आप एक टेबल स्पून आटा और इसमें डाल लीजिएगा। Nihari हमारी यहाँ पर रेडी हो चुकी है। कमेंट करके बताइएगा आपको कैसी लगी। और अगर आपको अच्छी लगी है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।